हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai. आप सभी का स्वागत करता हूं PSC Sankalp official YouTube channel पर। और आप मेरे सामने यहां पर एक बहुत तस्वीर देख सकते हैं, बहुत बेहतर एक अभिनेता है और जो अभी हाल ही में बहुत सारे पुरस्कार भी जीते थे। यह है आयुष्मान खुराना साहब। आयुष्मान खुराना इस समय कह सकते हो कि बहुत ज़बरदस्त फिल्म इंडस्ट्री में एक अभिनेता के रूप में तो प्रसिद्धि है, साथ में ये कुछ ऐसा कर रहे हैं जिस वजह से हम यहाँ पर चर्चा इनके फोटो के साथ में कर रहे हैं ताकि सभी लोग इससे जान जाएं, सभी लोग इसको अवगत हो जाएं। देखिए, आयुष्मान खुराना साहब को अभी हाल ही में 19 तारीख को, 19 फरवरी को क्या किया गया, इनको unicef का, यहां पर आप देख सकते हो कि जो एक लोगो आपका दिख रहा है वो टी शर्ट के ऊपर भी दिख रहा है और यहाँ पर फाइल के ऊपर भी दिख रहा है, ऊपर साइड में भी दिख रहा है, यह unicef का लोगो बना हुआ है। तो unicef की तरफ से इनको क्या किया गया है कि इंडिया का नेशनल brand ambassador इनको बनाया गया है, unicef इंडिया का इनको एम्बेसडर बनाया गया है, नेशनल एम्बेसडर के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। याद रखना, ये आपके लिए न्यूज बन सकती है कि आयुष्मान खुराना को unicef का नेशनल इंडिया का एक नेशनल एम्बेसडर बनाया गया है। ये पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है निश्चित रूप से। इससे पहले भी अगर आयुष्मान खुराना साहब की बात करें तो इससे पहले भी ये बाल अधिकार संरक्षण से जुड़े हुए रहे हैं, वहां पर एडवोकेट के रूप में भी इन्होंने unicef के कार्य किया है। तो उसी को देखते हुए इन्होंने अच्छा कार्य किया, तो उसी को देखते हुए यहाँ पर इनको नेशनल इंडिया का unicef का एक एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया। अब हम लोग unicef के बारे में जान लेते हैं। unicef है क्या, ये unicef का आप लोग एक सिंबल देख सकते हो। unicef के बारे में चर्चा करते हैं हम लोग। unicef फुल फॉर्म सबसे पहले समझ लीजिएगा, United Nation International Children's Emergency Fund, ये आपका हो जाता है। और एक official United Nation Children's Fund है, is an agency of the United Nation responsible for providing humanitarian and developmental aid to children world wide. यानी कि बाल अधिकार संरक्षण के लिए एक यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है जिसको हम लोग unicef के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसका उद्देश्य बेसिकली कब ये बना था, ये बाल अधिकार वगैरह के लिए ये बना है, बच्चों के लिए इसकी स्थापना हुई थी। जब हम लोग कहते कह सकते हैं कि जब दूसरा विश्व युद्ध चला था उसमें नष्ट हुए राष्ट्रों के बच्चों को खाना और स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना इसका मुख्य उद्देश्य था। ये पॉइंट याद रखना है। इसकी स्थापना यूएन जनरल असेंबली संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 11 दिसंबर 1946 को की थी, याद रखना है। उन्नीस सौ तिरपन में unicef संयुक्त राष्ट्र का स्थायी सदस्य भी बन जाता है, हम लोग कह सकते हैं। उस समय इसका नाम United Nation International Children's Fund की जगह पर यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड कर दिया गया था, तो यानी कि नाम भी इसका बदला जाता है। ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। तो ये एक महत्वपूर्ण मैंने न्यूज आप लोगों के साथ डिस्कस की आयुष्मान खुराना की, उसके साथ ही हमने unicef के बारे में भी चर्चा की। आपको कमेंट सेक्शन में लिख करके बताना है कि unicef का हेडक्वार्टर कहां पर है, जो मैंने आपको नहीं बताया है। सारे विद्यार्थी कमेंट सेक्शन में बताएंगे unicef का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है। और अब देखिए, आप लोगों की डिमांड पर ही, विद्यार्थियों की डिमांड पर जो Subscription के लिए जो ऑफर था वो ऑफर आप लोगों का एक्सटेंड हो गया है 20% ऑफ का। तो बिल्कुल जो भी विद्यार्थी Subscription नहीं लिए हो अभी तुरंत कोड लगाओ हमारा ABSIR10 और जल्दी से Subscription लेकर के आप लोग यहाँ पर पढ़ना शुरू करिए। UPPSC 1 ईयर Subscription आप देख सकते हो यहाँ पर केवल 8239 में है, बहुत बेहतरीन है। 3 मंथ्स प्लस 3 मंथ्स आप लोग देख सकते हो यहाँ पर। इकोनॉमिक्स एंड जियोग्राफी का कोर्स लेना चाहते हैं, UPPSC pre GS crash course लेना चाहते हैं, सभी में के लिए आपको कोड एक ही लगाना है, ABSIR10 कोड का प्रयोग करना है। और अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो या एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, हर एक प्रकार के Subscription के लिए आप लोगों को कोड लगाना है ABSIR10। देखिए यहाँ पर भी आप लोग ये प्रीलिम्स के लिए स्पेशल है। मिशन खाकी वाले में भी आप लोग अगर कोड लगाएंगे तो निश्चित रूप से डिस्काउंट जरूर मिलेगा आप सभी विद्यार्थियों को, जितने लोग भी मेरे साथ में यहाँ पर जुड़ रहे हैं सभी के सभी विद्यार्थी। सेशन अच्छा लगा हो तो एक बार शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। ओके, थैंक यू, जय हिंद।